students good morning everybody welcomes to guru tegwada public school online classes आज मैं class 3rd की math की 16th अप्राइल की class लेने जा रहा हूं 16 अप्राइल की आपकी math की class है exercise 5th आपको करवाने जा रहा हूं जिसमें है rounding of the numbers to the nearest 10 यहनी number को किसी वी number को कैसे कौन से 10 के नजदीक है nearest 10 का मतलब कौन से 10 के पास आना चाहिए वो number उस वो बताना हमें इसके अंदर तो मैंने एक आपके सामने number line बनाई हुई है जो 20 से 40 तक मैंने number ray लगाई हुई है number line के उपर आपके सामने मैंने number 27 को round किया हुआ 27 को abundance किया हूए वेटा आप अच् offense निए निरकाऊ सिर्फ इदर लाइन्स है तो इसलिए जब हाम 27版 को nearest nine करें तो 30 पिए in करेंगे तो दूसरा इसके अंदर मैथड है इस इस फाइव और मोर वी राउंड ओव तो दा अपर नंबर जो वन्स प्लेस की डिजित है वो 5 या 5 से अधिक में ज़्यादा है 5 या 5 से मोर है तो next number में next number के nearest 10 होगी हूँ next time if the digit at the once place is less than 5 we round off to the lower number जब digit once place की जो digit है वो lower है 5 या 5 से less than है तो वो lower number की तरफ nearest 10 होगी जैसे कि मैं आपको कुछ numbers आपके सामने लिखी हूए है इसको अगर हम nearest 10 बनाएंगे तो 72 की once number की जो digit है वो क्या है 2 है 72 की one number की digit 2 है इसलिए किस की तरफ जाएगी 70 की तरफ जाएगी तो ये nearest 10 किस में change हो गया 70 में change हो गया दूसरी दूसरे नंबर में आप देख रहे हो इसकी one digit क्या है 7 यानि 87 का मतलब 81 से 90 के बीच में आता है ये नंबर तो किस की तरफ जाएगा 90 की तरफ इसकी nearest 10 क्या हो जाएगा 90 ये 235 की one digit 5 है तो 5 या 5 से more वाले को मैंने कहा था next digit में ले लेते हैं तो ये क्या हो जाएगा 240 हो जाएगा ये है 943 मैंने कहा जो लेस्टल 5 है उसको हम पीछे ले लेते हैं 940 हो गया 927 की 7 है मैंने कहा था जो 5 से उपर है उसको हम next में ले लेते हैं ये 930 630 हो गया ये 9 है तो 520 हो गया ये 4 है तो 190 हो गया ये 8 है तो 870 हो गया ये 6 है तो 360 हो गया तो मैंने ये सारे numbers की nearest 10 आपको बना के बताया है वेटा आज का ये होगा का ये 9 questions आपको फिर कॉपी में करने है चाहे तो आप इसका screenshot ले सकते हैं बट आप अपनी फिर कॉपी में सब questions को करते रहे हमारे channel को continue देखते रहे हमारे channel को like कीजिए subscribe कीजिए ताक कि आप आपके phone में subscribe करने के बाद आपके phone में जो भी daily के lessons होंगे वो अपने आप आते रहेंगे